कि नमस्कार दोस्तों मैं अब से कुमार शुकला आइंगे धाइक Bit के वे कि विट्रेंट एंटर फिल्ड के बारे में इसकी Fittin ने कर दी और इसके connection कनेक्शन confirmation हैu इस एक से इसको एक से तिंग पर हम ज्वाइंट करेंगे इसको हम कंपलीट करके आपको दिखाएंगे इसको फिल वह में 16 नंबर का वाई डाला है 16 नहीं सॉरी 17 नंबर का वाई डाला है 400 गराम और 400 गराम पतला वाला 26 नंबर डाला है अब इसके मोटे वाले वार में सीलो डालेंगे अच्छी तरीके से इसको अच्छे से ज्वाइंट करेंगे इस उपलायर से टाइट कर देंगे प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा चुकि हमारी पुराने वीडियो पूरी डिलीट हो चुकी है चैनल भी हमारा डिलीट हो गया है हमने नया सुरू किया है प्लीज सपोर्ट कीजिएगा अब जूसरे कर तीसरे में कनेक्शन करेंगे पतले वाले में हम छिलो डालेंगे इसके वी कनेक्शन एक सी तिन पर होंगी एक ज्याइन एक लूप छोड़के होगा इसको चैसे ज्याइन करेंगे कट कर देंगे अब इस पर हम सी लेटरा कंप्लेट कर देंगे इसके मुटे वाले वार में सीलो डालेंगे अच्छे तरीके से इसको प्लाय से टाइट करेंगे कट कर देंगे इसको मुड़के हम इसके उपर सीलो चला देंगे यह भी कंप्लिक्ट हो जाएगा फिर अब हम तीसरे फिल्ड का चोथे में करेंगे तीसरे फिल्ड का बाहर ही शिराग जो छोड़ा हुआ है फिर वह एक शितित पर वह भी हम जोड़ेंगे बाहर का बाहर में ही जोड़ेंगे अंदर वाला अंदर ही जोड़ेंगे इसमें इसमें सील डाल दिया है इसको हम ब्याइट करेंगे इसके कनेक्शन कंप्लीट हो गया है लास्ट कनेक्शन है इसके इसके मोटे वाले वाहर को हम जोड़ेंगे कि दिखिया भूलकर भी यह गलती नव करें जो हम अभी आपको दिखा रहे हैं कि बहुत लोग होते हैं ऐसे जोड़ देने के बाद शिल्प नहीं डालते उपर से डालते हैं लेकिन उपर से से स्लीप ना जाले पीर से लगे कि इसको ठाकिते हुए काम कीजिए आप लोग इसको खोलके हम स्लीप दबारसे डालेंगे फिर मैं इसको टाइट करेंगे अच्छे तरीके सिन प्लीस वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लीस चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजिएगा शेयर भी कीजिएगा हम अब से एक कुमार सुखला अच्छा से उसको मड़ देंगे अब इसको सिल्यम च्राज कंप्लीट कर देंगे अब इसमें कनेक्शन वाली वायर के वाल जोइन्ट करेंगे अब इसको बैठा लेंगे वायर को अच्छी तरह से तो इसमें हम सिल्यम डालेंगे पहले वायर में पतले वायर में हम सिल्यम डालेंगे अच्छी तरह से फिर इसको हम जाइन करेंगे अब इसको हम जाइन करेंगे अब दोनों तरफ नहीं हमने लोल लिया है विसको हम जाइन करेंगे अब दोनों तरफ हम सिल्यम डाल लेंगे अब पिर इसको हम अच्छी से जाइन करेंगे इसको जाइन करेंगे पतले वायर में जिसको हम डिसी बोलते हैं अच्छी तरह से हम इसको जाइन करेंगे एक तरफ का कंप्लीट हमने कर दिया है पतले वायर का फिरिस के दूसरी साइट का उठा के उसको जाइन करेंगे प्लिस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल के नहीं है तो प्लिस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा साथ में बेल आइक उनको भी प्रेस किजिएगा ताक कि हमारी अगली वीडियो के नूटिस आपको मिलती रहे अब जिस में हम मोटे वायर के कनेक्शन करेंगे मोटे वायर में हम सीलो डालेंगे सबसे पहले सबसे पहले हम mówiąसीलो डालेंगा पहले फिर हम उसको जायर करेंगे अचछे तरीके से बिलकुल टाइट ही करना है बिलकुल टाइट करके हम उसको कंप्लीट करेंगे फिर हम इसके कॉटन टीप लगाएंगे उसके पाद से हम बानिस करेंगे इस वीडियो पर लाइक कीजिए और आप हमारे चैनल पर नहीं हम प्रेश चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमें हम से एक कुमार शुक्ला इसको अच्छे से हम जोइंट करेंगे प्लायर से टाइट करेंगे तो इसको कट करतेंगे हम इसकी हम उसी लोगने चाणा दिया है अलग उसी साइद का हम टाइट करेंगे अच्छी तरह से प्लीस वीडियो को लाइक कीजिएगा आप हमारे चानल उपने हैं प्लीक्षे में को सब्सक्राइब जरू कीजिएगा प्लीस वीडियो को सुरू से लेके लाटता बेखिएगा इसको अच्छा सब्सक्राइब करेंगे इसले चला देंगे अब इसके वी वायर हम सेट करेंगे इस साइद के हम निटालेंगे नीचे के तरफ दोन वायर निचे के तरफ निकलेगा अच्छे तरफ से अच्छे तरफ से अच्छे तरफ निचे के तरफ आएएगे यह सही है अच्छे तरीके से बिलकुल ही राउंड करके ही बांधना है टाइट करके कॉटन टीप चे आपके हो थाएँवा लाईंगे के अच्छेश बाहें तरफ समय जाएगी जाएछ जाएएए रिच्छेवान करके दो सावा निक च्छिछे झॉड़utanा ओगाना ही का मिम्मिpe झाएएएगी निक्केता है के और आएईएएगी इसके राउंड करेंगे हैं प्लीज वीडियो को लाइक किजेगा और आप हमारे चैनल पर नहीं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जूरू किजेगा हम इसको बाने के कम्प्रीट करेंगे अच्छी तरीके से बिल्कुल ही टाइट बानना है अच्छी तरीके से बिल्कुल ही टाइट बानना है इसको अच्छी तरीके से प्लीज वीडियो को लाइक किजेगा और आप हमारे चैनल पर नहीं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जिरूरू किजिएगा साथ में बेल आइकन को प्रेस किजिएगा ताकि हमारे वीडियो के नोतिस आपको मिलती रहे स्कुछी भुचातल की मिलती चैनल का बानना के लुचारी लग्या बेल वीडियो के हमारे डतेगा यवीडािन कम्सक्राइगा dossाब कि बंदा है कि विल्कुल टाइट कि इसको हम कम्प्लीट करने के बाद इसके हम बार्निस डालेंगे कि अच्छे तरीके चाहिए प्लीज वीडियो को लाइक किजिएगा आपको मिलती रहे वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट अभी किएगा कि अच्छे से हम टाइट करके बानेगे चोड़ी करगे अच्छे से बानेगे घुमाग मागे कि अच्छे तरीके से थोड़ा ही है पानना इसको मिलती करके आपको दिखाएंगे अच्छी तरीके से कि अच्छे से बानेगे प्लाव रहे जाएंगे है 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 कि अच्छे कर लिया है कि प्लीज वीडियो को लाइक तीजेगा और आप हमारे चैनल के नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब रिल के जिएगा लगबग हमने कंप्लीट कर लिया है कि ख़ड़ा हो रहे जा है कि इसको अच्छे से बानेंगे हैं कि अच्छे से बानेंगे हैं कि वहां पर पतला वायर हम थोड़ देते हैं और मोटा वड़ा नीचे के तरुक हन्य लगाते हैं हम बगल के साइड में जहां परित सेट लगा होता है में इसलिए एक साइड में और एक उपर लगा थोड़ते हैं मिली वीडियो का लाइक किजिए गर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लिस चैनल को सब्सक्राइब ज़ister की जीए साथ में बेल आइकन को भी प्रिस किए गा ताक्कि हमारे वीडियो की नौट कि इसको कट कर देंगे कि इसको राउंड बना लेंगे इसको राउंड बना लेंगे कि इस पर हम बार्निस डालेंगे अच्छी तरीके से कि हम इसको कंप्लीट कर लिया है कि इसके वायर हम छिल लेंगे कि कंप्लीट हो गया है अब इसके उपर हम बार्निस डालेंगे आप देख सकते हैं कैसे हम बार्निस डालेंगे इसके इसके इसे चारो तरफ हम बार्निस पर फूल डाल देंगे यह कंप्लीट हो जाएगा दन्यवाद